हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Jamia Millia Islamia के कुछ अपडेट्स के बारे में। तो उसके लिए आपको गूगल पे सर्च करना होगा J M I dot C O E. जैसे ही आप सर्च करते हैं इस तरह से पहला आइकन जो भी आता है जामिया की वेबसाइट का, उस पर क्लिक करके वेबसाइट ओपन कर लेनी है। अब वेबसाइट ओपन करते ही आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो ये रेड कलर से स्क्रॉल नोटिफिकेशंस मिलेंगी। सॉरी, ये रेड कलर से स्क्रॉल नोटिफिकेशंस आपको मिलेंगी, जिसमें अभी लेटेस्ट में नोटिफिकेशन जो हैं वो मैं बताना चाहूँगी। एक बार इन्हें फिर से आने दिया जाए। नोटिस है, notice for last date of admission to B Tech and B Arch programs whose admission and whose admission test is conducted by C U E T twenty two and twenty three. तो देखिए नोटिस वैसे तो सोलह नवंबर का है यहाँ पे लिखा हुआ, पर ये अपडेट शायद कल हुआ है। In continuation to the office notice file number this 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 dated this and vice the vice chancellor, J M I has very kindly approved the extension in the last date of admission to B Tech, B Arch and the academic programs whose tests have been conducted by C U E T for the academic session twenty-two and twenty-three from fifteenth November to twenty-one, twenty-first November. तो अब आपका लास्ट डेट का जो एक्सटेंशन कर दिया गया है। अब यहाँ पर आ, ये सवाल उठता है कि जो लास्ट डेट एक्सटेंड हुई है एडमिशन की बीटेक, बी आर्क और सी यू ई टी की, तो वो पंद्रह नवंबर तक बोला गया था कि अपनी सारी एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट कर लेंगे, वो ट्वेंटी फर्स्ट तक हो गई है। तो अभी इसमें और मतलब कि एडमिशन्स लेने हैं, ठीक है, और लिस्ट आएंगी। ये था अपडेट इसका। नेक्स्ट है notice regarding online examinations forms of odd semester. ये ऑलरेडी उनके लिए है जो जामिया में हैं, तो इस पर भी लेकिन मैं आपको क्लिक करके बता देती हूँ क्योंकि ये भी एक अपडेट है। Online submission of examination forms of all post graduate and under graduate and diploma programs etcetera for odd semester examination except first semester of academic session 22 and 23 is going to be live uh, from 16th uh, November. The last date for submission of the online examination form shall be 30th November 2022. ये अपडेट उनके लिए है जो जामिया में ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, उनके uh, उनकी एग्जामिनेशन एग्ज़ाम्स आने वाले हैं सेमेस्टर एंड के, तो उसके लिए आपको एक फॉर्म फिल करना होता है जो ऑनलाइन फिल करना है, जिसकी डेट सिक्सटीन से थर्टीथ तक है। अब अगर हम नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो यहाँ पे ऐसा कोई फ़िलहाल अपडेट, बड़ा अपडेट यहाँ पे नहीं है। हाँ, यहाँ पे अभी भी अपडेट्स आ रहे हैं रिलेटेड टू रिजल्ट्स, आप वो चेक कर सकते हैं, चाहे वो किसी के भी हों, एडमिशन के, सी यू ई टी के, सभी चेक कर सकते हैं। अब नीचे आप अगर स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो यहाँ पे दूसरी जामिया की जो वेबसाइट है J M I dot A C dot in, आपको इस पर क्लिक करना है। आप इस वेबसाइट को डायरेक्ट भी ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे, ये प्रेस रिलीज स्टडी एट जामिया पे आप देखिए, ये स्टडी एट जामिया पे हॉस्टल्स का आइकन आ रहा है, हॉस्टल्स पे क्लिक करेंगे तो वेबसाइट लोड हो रही है। हाँ, तो यहाँ पे हॉस्टल्स का अगर बात करें तो इनका ऑलरेडी आ चुका है फॉर्म सभी के, hostel form for residents, hall of resident boys, girls और स्कूल हॉस्टल के। ठीक है, तो अगर हम बात करें तो सोलह तारीख को यानी कि कल ही अपडेट किया गया है notice form and guidelines for fresh admission of Jamia. अब अगर मैं इस पर क्लिक करती हूँ तो यहाँ पे मुझे आ, सारी चीज़ें मिलेंगी। ये थोड़ा टाइम ले रहे हैं। तो देखिए ये भी अपलोड अपडेट हो गया है यहाँ पे। ठीक है, नोटिस है ये रहा, हॉस्टल गाइडलाइन सेकंड है, एप्लीकेशन फॉर्म ये है। तो नोटिस क्या है वो आप देख लीजिए एक बारी। नोटिस ये है कि applicants are invited from eligible bonafide students for fresh admission Jamia hostel boys for the session 22 and 23। The application form and hostel guidelines can be downloaded from Jamia's website, जो मैंने भी आपको दिखाया। Filled in application form, hard copy with all the supporting documents, certificates and registration fee rupees 200 in cash should be submitted in the office of the provost, Jamia Schools Hostel, latest by 1st December 2022. तो ये इनका नोटिस कि आपको जो भी गाइडलाइंस हैं वो आप पढ़ लीजिए। फॉर्म जो है वो आपको हार्ड कॉपी में ही सबमिट करना है, यानी कि आपको अभी ऑनलाइन दिया हुआ है उस फॉर्म को आपको आ, निक, आ, क्या कहते हैं उसे प्रिंट निकलवाना पड़ेगा एंड फिल करके two hundred rupees as a registration fee और बाकी सारे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स और सर्टिफिकेट के साथ एक दिसंबर से पहले provost office Jamia school hostels में सबमिट करना होगा। अब हम चलते हैं इसकी गाइडलाइंस। ये रही गाइडलाइंस और ये रहा आपका एप्लीकेशन फॉर्म। एप्लीकेशन फॉर्म वाले पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे क्या मांग रहा है आपसे, फॉर्म नंबर, फ़ी रिसिप्ट, आपकी फ़ोटो, ये कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं। ये एंट्रीज इंग्लिश में फिल करनी है। Application form should be accompanied with photographs and self attest copy of the following: copy of fee receipt, photocopy of marksheet of last examination passed, photocopy of valid ID proof और डॉक्यूमेंट सपोर्टिंग रिजर्व्ड कैटेगरी अगर कोई है, यानी कि sports, economically, E W S, distance, P W D, N R I. ठीक है। The application will be valid for current academic session only. The incomplete form without the above documents will be rejected and incorrect information shall lead to the cancel of the admission in the hostel at any time. यहाँ पे आपको ये सब भरना है, आपका नाम, birth, class, section, ID, name of the school admitted, category, right, home town, last examination pass and all वगैरह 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 वगैरह, सारा कुछ भरना है। हॉस्टल कौन सा अलॉट करना है आपको ये भी यहाँ पे दिया हुआ है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सब कुछ आपको डिक्लेरेशन, अंडरटेकिंग, ये सब कुछ आपको निकलवाना होगा और ये अंडरटेकिंग बाय पेरेंट्स भी लगेगा और आपको ये हार्ड कॉपी में सबमिट करना है विद the documents जो मेंशन किया। अब हॉस्टल गाइडलाइंस यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, जो बीच वाला आइकन है यहाँ से हॉस्टल गाइडलाइंस में बहुत कुछ है यहाँ पे, आप इसको पढ़ सकते हैं आराम से। अच्छा खासा पीडीएफ है सिक्सटीन पेजेस का, आप इसे आराम से पढ़ सकते हैं। उसके बाद का अपना हॉस्टल फॉर्म फिल करें। और अब हम दिखाते हैं hall of residence girls. Girls में भी अपडेट आ चुका है, ये रहा सिक्सटीन को ये भी अपडेट हुआ था। इसका भी सेम पैटर्न होगा, सेम ही गाइडलाइंस होंगी और लेकिन गाइडलाइंस वहीं पर ही हैं। नोटिस ये रहा, एप्लीकेशन फॉर्म ये रहा। अब अगर हम स्कूल हॉस्टल की बात करें, जो आर्कीव स्कूल हॉस्टल है उसमें आ, उसमें अपडेट नहीं है। अगर hall of archives hall of residence girls में बात करें तो इसमें भी कोई अपडेट नहीं है और जे एन के गर्ल्स हॉस्टल में भी कोई अपडेट ऐसा नहीं है। तो यही hall of residence boys and girls में ही आया है, तो आप यहीं पर ही फॉर्म फिल कर सकते हैं अभी। बाकी तीनों में नहीं आया तो आपको उसका वेट करना होगा। That's it for the video, thank you.